Hello everyone, good morning to all of you and welcome to Online Study Point. दोस्तों, आज है 1 अप्रैल और आज के इस वीडियो में हम 1 अप्रैल से रिलेटेड Current Affairs के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर करने वाले हैं। तो यदि आप लोगों को इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे इस मोबाइल एप्लीकेशन को भी इंस्टॉल कर सकते हैं, जिसमें आप लोगों को डेली क्विज, फ्री पीडीएफ और प्रतिदिन के Current Affairs का ऑडियो भी मिल सकेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन, हाल ही में भारत और किस देश के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास जिसका नाम है वज्र प्रहार, इसका आयोजन किया गया? तो हाल ही में भारत और अमेरिका के बीच एक जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है जिसका नाम है वज्र प्रहार, इसका आयोजन किया गया है। और ये कहाँ आयोजित किया गया? हिमाचल प्रदेश में। यदि देखा जाए तो मेनली भारत और अमेरिका के बीच तीन एक्सरसाइज होती है। एक तो यही है वज्र प्रहार जो कि एक जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है। दूसरी है कोप इंडिया जो कि दोनों ही देशों के बीच एयरफोर्स एक्सरसाइज है। और तीसरी है युद्धाभ्यास जो कि दोनों ही देशों के बीच की एक मिलिट्री एक्सरसाइज है। यहाँ हम बात कर रहे हैं वज्र प्रहार की, जिसका आयोजन अभी हाल ही में हिमाचल प्रदेश में किया गया है। अब ये एक्सरसाइज है अमेरिका के साथ, तो आप मैप में देख सकते हैं अमेरिका की लोकेशन। इसकी कैपिटल है वॉशिंगटन डीसी। वॉशिंगटन डीसी में किसका किसका हेडक्वार्टर स्थित है? नासा का, जो कि यहाँ की स्पेस एजेंसी है, आईएमएफ यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और वर्ल्ड बैंक, इन सभी का हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी में ही स्थित है। यहाँ के प्रेसिडेंट कौन है? तो हाल ही में यहाँ के छियालीसवें प्रेसिडेंट बनाए गए हैं जिनका नाम है जो बाइडन और उपराष्ट्रपति है भारतीय मूल की कमला हैरिस। नॉर्थ अमेरिका में ही स्थित है फाइव ग्रेट लेक्स। कौन कौन सी है? Lake Superior, Lake Erie, Lake Huron, Lake Ontario और लेक मिशिगन, जिसमें कि जो लेक मिशिगन है ये एकमात्र ऐसी झील है जो कि पूरी तरह से यूएसए में स्थित है। इसके अलावा आसपास की यदि आप लोकेशन देखेंगे तो ये है ग्रीनलैंड जो कि दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप है। ये है बरमूडा ट्रायंगल की लोकेशन। ये है अलास्का। इसी अलास्का में अभी हाल ही में भारत और चाइना के बीच पहली उच्च स्तरीय बैठक का आयोजन किया गया। ये जो आप देख रहे हैं ये है मैक्सिको, जिसके बीच से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यानी कि कर्क रेखा गुजर रही है। ये है गल्फ ऑफ कैलिफोर्निया, ये है गल्फ ऑफ मैक्सिको। और यदि आपसे पूछा जाए कि ऐसी कौन सी नदी है जो कि यूएसए और मैक्सिको के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है, तो ये है रियो ग्रैंडे रिवर, जो कि कुछ इस तरह से बहती हुई आती हुई गल्फ ऑफ मैक्सिको में आकर के गिर जाती है। अब इस क्वेश्चन में बात की जा रही है दो देशों के बीच होने वाली एक्सरसाइज की, तो भारत और फ्रांस के बीच जो एक्सरसाइज होती है तीन तरह की एक्सरसाइज है, शक्ति, वरुण और गरुड़। चाइना के साथ होने वाली एक्सरसाइज का नाम है हैंड इन हैंड। भारत और ब्रिटेन के बीच जो एक्सरसाइज होती है इसका नाम है अजय वॉरियर। अजय वॉरियर जो कि दोनों ही देशों के बीच की जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है, जिसका आयोजन कुछ समय पहले ही ब्रिटेन के सेलिसबरी मैदान में किया गया था।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में महाराजा छत्रसाल कन्वेंशन सेंटर का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो इसका उद्घाटन अभी हाल ही में मध्य प्रदेश के खजुराहो में किया गया। किसके द्वारा किया गया है? तो मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और प्रहलाद सिंह पटेल, जो कि प्रेजेंट टाइम में हमारे संस्कृति राज्य मंत्री हैं, इनके द्वारा इसका उद्घाटन किया गया है। अच्छा, महाराजा छत्रसाल ये कौन थे? तो ये एक महान योद्धा थे जिन्होंने मुगल शासक औरंगजेब को हरा करके बुंदेलखंड में अपना राज्य स्थापित किया था। अब ये बुंदेलखंड कहाँ है? तो मध्य प्रदेश में जो ऊपरी हिस्सा है यही बुंदेलखंड के अंतर्गत आता है और इन्हीं के नाम पर ये जो कन्वेंशन सेंटर है इसका उद्घाटन किया गया है खजुराहो में। खजुराहो जो कि मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में स्थित है और ये इसलिए भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि मध्य प्रदेश का ये पहला स्थल है जिसे यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया था। कब शामिल किया गया था? 1986 में। और खजुराहो के जो मंदिर है ये किसके द्वारा बनवाए गए हैं? चंदेल शासकों के द्वारा। इसके बाद मध्य प्रदेश में ही जो सांची का स्तूप है जो कि रायसेन जिले में स्थित है, इसे 1989 में यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया था। कुछ समय पहले जब हमने भोपाल के बारे में डिस्कस किया था तो भोपाल से कुछ दूरी पर स्थित है भीमबेटका, जिसे 2003 में यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया। तो ये कुछ बेसिक फैक्ट है जो कि आप लोगों ने याद रखने हैं। यदि आप करंट से रिलेट करेंगे तो हाल ही में इसी खजुराहो में खजुराहो महोत्सव का आयोजन किया गया। यदि आपसे पूछा जाए कि खजुराहो महोत्सव की शुरुआत कब से हुई थी, एमपी वाले स्टूडेंट खास तौर पर याद रखेंगे, तो इसकी शुरुआत 1976 से की गई थी और भारत का पहला हीरा संग्रहालय ये इसी खजुराहो में स्थापित किया जाना है। मध्य प्रदेश में स्थित है होशंगाबाद, जिसका नाम बदल करके नर्मदापुरम करने की घोषणा की गई है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में डीआरडीओ ने किस एंटी सैटेलाइट मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? तो डीआरडीओ ने अभी हाल ही में मिशन शक्ति मिसाइल नामक एंटी सैटेलाइट मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण कर लिया है। अब यहाँ जो टर्म लिखा हुआ है एंटी सैटेलाइट मिसाइल, ये क्या होते हैं? तो देखिए बेसिकली मैंने आप लोगों को मिसाइल के तीन टाइप बताए हैं। एक तो है बैलिस्टिक मिसाइल, ये क्या होती है? तो जैसे कि ये है आपकी मिसाइल और ये है टारगेट। तो ये टारगेट को कुछ इस तरह से जा करके, मतलब कि ऊर्ध्वाधर तरीके से ये वॉर करती है, तो ये एक तरह की सरफेस टू सरफेस वॉर करने वाली मिसाइल होती है। भारत में इस तरह की मिसाइल का एग्जाम्पल है पृथ्वी मिसाइल। फिर दूसरी टाइप की मिसाइल है सेमी बैलिस्टिक मिसाइल। ये कैसी होती है? तो जैसे कि ये है मिसाइल और ये है टारगेट, तो ये कुछ इस तरह से जाकर के परवलयाकार तरीके से अपने टारगेट को भेदती है, तो ये सरफेस टू एयर वॉर करने वाली मिसाइल है। भारत में इसका एग्जाम्पल है आकाश मिसाइल। तीसरी तरह की मिसाइल होती है क्रूज मिसाइल।
क्रूज मिसाइल जैसे कि ये है मिसाइल और ये है टारगेट, तो ये कुछ इस तरह से सीधे सीधे समानांतर तरीके से जाकर के टारगेट को भेदती है। भारत में क्रूज मिसाइल का एग्जाम्पल यदि पूछा जाए तो ये है ब्रह्मोस मिसाइल। तो ये तो तीन टाइप आप लोगों को मालूम ही होंगे। आज जो हम टाइप डिस्कस कर रहे हैं एंटी सैटेलाइट मिसाइल, ये क्या होते हैं तो इसके बारे में भी मैंने आप लोगों को बता रखा है कि मान लीजिए ये अपने देश का एरिया है, मतलब कि कुछ यहाँ से यहाँ तक अपने देश का विस्तार है और कोई दूसरी कंट्री हमारे देश के ऊपर मिसाइल भेज रही है जो कि ऊपर से आ रही है, तो इसके विरोध में मतलब कि हम अपनी सुरक्षा के लिए भी भारत की तरफ से कोई ना कोई मिसाइल छोड़ी जाएगी, तो इसके विरोध में मतलब कि अपनी सुरक्षा के लिए जो मिसाइल छोड़ी जाएगी इसे कहा जाता है एंटी सैटेलाइट मिसाइल। तो हाल ही में डीआरडीओ के द्वारा मिशन शक्ति मिसाइल का परीक्षण किया गया है। डीआरडीओ की स्थापना 1958 में की गई थी। हेडक्वार्टर स्थित है नई दिल्ली में। इसके अध्यक्ष हैं जी सतीश रेड्डी, जिनका कार्यकाल भी बढ़ाया गया है। और डीआरडीओ ने अभी हाल ही में सीआरपीएफ के जवानों के लिए एक एम्बुलेंस बाइक डेवलप की थी जिसका नाम है रक्षिता। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस बैंक ने विश्व विकास रिपोर्ट 2021 जारी की है? तो हाल ही में जो वर्ल्ड बैंक है यानी कि विश्व बैंक, इसके द्वारा डेटा फॉर बेटर लाइफ्स नाम से एक विकास रिपोर्ट जारी की गई है। और इसने ये जो रिपोर्ट जारी की है इसमें कुछ महत्वपूर्ण बातें बताई गई हैं, जैसे कि कैसे गरीब लोगों के जीवन को बेहतर बनाया जा सकता है और डेवलपमेंट को लेकर के और क्या-क्या प्रयास किए जा सकते हैं ताकि लोगों के जीवन को बेहतर बनाया जा सके। इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए वर्ल्ड बैंक के द्वारा ये रिपोर्ट रिलीज़ की गई है। अब देखिए, इसमें आप कंफ्यूज मत होइएगा क्योंकि विश्व विकास रिपोर्ट ये तो वर्ल्ड बैंक ने रिलीज़ की है। एक और रिपोर्ट है जिसका नाम है इकोनॉमिक आउटलुक, जो कि जारी की जाती है आईएमएफ के द्वारा यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के द्वारा। यहाँ हम बात कर रहे हैं वर्ल्ड बैंक की, तो इसकी स्थापना 1944 में की गई थी, लेकिन इसने अपना संचालन शुरू किया था 1945 से। हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी में स्थित है। इसके अध्यक्ष हैं डेविड मलपास। और वर्ल्ड बैंक के द्वारा भी हाल ही में डूइंग बिजनेस इंडेक्स रिलीज़ किया गया था, डूइंग बिजनेस रैंकिंग, जिसमें इंडिया की रैंकिंग है 63, टॉप पर है न्यूजीलैंड। अगला क्वेश्चन है, डब्ल्यू डब्ल्यू ई के द्वारा किस भारतीय पहलवान को हॉल ऑफ फेम में हॉल ऑफ फेम 2021 में शामिल किया गया है? तो ये शामिल किया गया है महाबली खली को, यानी कि द ग्रेट खली को। इन्हें तो आप सभी जानते ही होंगे, ये भारत के एक प्रसिद्ध रेसलर हैं और इन्हें ही अभी हाल ही में डब्ल्यू डब्ल्यू ई के द्वारा हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है। डब्ल्यू डब्ल्यू ई यानी कि वर्ल्ड रेसलिंग इंटरटेनमेंट, इसकी स्थापना 1953 से की गई थी। हेडक्वार्टर यूएसए में स्थित है और इसके अध्यक्ष और सीईओ हैं विंस मैकमोहन।
हाल ही में आनंदम सेंटर फॉर हैप्पीनेस का उद्घाटन किस स्थान पर किया गया है? तो इसका उद्घाटन अभी हाल ही में आईआईएम जम्मू में किया गया है। किसके द्वारा किया गया है? तो प्रेजेंट टाइम में जो हमारे शिक्षा मंत्री हैं रमेश पोखरियाल जी, इनके द्वारा इसका उद्घाटन वर्चुअली किया गया है। देखिए जो जम्मू है, जम्मू कश्मीर जब से यूटी बना है, सरकार ने इसे अपने हाथों हाथ ले लिया है। यदि आप लोगों को मालूम हो तो आए दिन यहाँ विकास के लिए नई नई नीतियाँ जारी की जाती है। मतलब कि हर दो चार दिन में Current Affair में जम्मू कश्मीर का डिस्कशन तो रहता ही है। तो हाल ही में शिक्षा मंत्री के द्वारा ये जो सेंटर फॉर हैप्पीनेस का उद्घाटन किया गया है, इसका पर्पस क्या है? पर्पस यही है कि स्टूडेंट को तनाव मुक्त बनाया जा सके। मतलब कि इस सेंटर फॉर हैप्पीनेस में स्टूडेंट को फिजिकल एक्सरसाइज, मेंटल एक्सरसाइज और मेडिटेशन, इन सभी की ट्रेनिंग दी जाएगी ताकि वे दिमागी तरीके से स्वस्थ रह सकें। यदि हम बात करें जम्मू कश्मीर की तो इसके उपराज्यपाल है मनोज सिन्हा। इसके अलावा हाल ही में जम्मू कश्मीर में चिनाब नदी पर विश्व का सबसे ऊंचा रेलवे ब्रिज ये बनाया जा रहा है और जम्मू के ही गुलमर्ग में भारत का पहला इग्लू कैफ़े भी स्थापित किया गया है। नासा के रोवर ने किस ग्रह के ऊपर से गुजरने वाले पृथ्वी जैसे बादलों की आश्चर्यजनक वीडियो भेजी है? तो ये भेजी गई है मंगल ग्रह से। जैसे कि पृथ्वी में पृथ्वी में मतलब कि अपने ग्रह में जैसे बादल आप लोगों को दिखते हैं, वैसे ही बादल अब मंगल ग्रह पर देखने को मिले हैं और इसी का वीडियो बना करके नासा का जो रोवर है, जिसका नाम है परसीवरेंस, ये भी चर्चे में भी रहा है, इसके द्वारा भेजा गया। देखिए, नासा का ये जो रोवर है, ये काफ़ी एडवांस तरीके का रोवर है। अभी कुछ समय पहले ही नासा के द्वारा एक ऑडियो भी जारी किया गया था, जिसमें कि ये जो गाड़ी की आकृति का आप लोगों को रोवर दिख रहा है, इसके चलने की आवाज़ सुनाई दे रही थी। और जो मंगल ग्रह है, इस पर जीवन की संभावना को तलाशने के लिए नासा के द्वारा कई तरह की खोजें की जा रही है। हालांकि और कई सारे देश हैं जो कि मिशन मंगल चला रहे हैं, मतलब कि अपने अपने सैटेलाइट, अपने अपने रोवर को इस ग्रह में भेज रहे हैं ताकि यह जीवन की संभावनाओं को तलाशा जा सके। तो इस रोवर का नाम आप ज़रूर याद रखिएगा, जिसका नाम है परसीवरेंस, जिसके द्वारा ये वीडियो जारी किया गया है। नासा के बारे में यदि हम डिस्कस करें, जो कि अमेरिका की स्पेस एजेंसी है, 1958 में इसकी स्थापना हुई थी, हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, residential hockey centre for excellence ये कहाँ स्थापित किया जाएगा? Residential hockey centre of excellence तो ये स्थापित किया जाएगा लखनऊ में। हॉकी जो कि भारत का राष्ट्रीय खेल भी है, तो इसी हॉकी उत्कृष्टता केंद्र का उद्घाटन किया जाना है लखनऊ में। लखनऊ जो कि उत्तर प्रदेश की राजधानी है और ये गोमती नदी के किनारे बसी हुई है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी का निर्वाचन क्षेत्र है। यदि आपसे पूछा जाए कि नवाबों का शहर ये किसे कहते हैं, तो नवाबों का शहर ये लखनऊ ही कहलाता है। इसी लखनऊ के चार बाग रेलवे स्टेशन से भारत का पहला हेल्थ एटीएम ये लॉन्च किया गया था। इसके अलावा ये जो आप देख रहे हैं कानपुर, यदि आपसे पूछा जाए कि गंगा नदी के किनारे बसा सबसे बड़ा शहर कौन सा है तो ये कानपुर ही है, जहाँ भारत का पहला लेदर पार्क स्थापित किया जाएगा। ये जो आप देख रहे हैं ये है झांसी। झांसी में भी हाल ही में स्ट्रॉबेरी फेस्टिवल का आयोजन किया गया। और उत्तर प्रदेश के ही मथुरा में ये जो आप देख रहे हैं ये है मथुरा। मथुरा में भारत का पहला हाथी हॉस्पिटल स्थापित किया गया है। मेरठ में भारत का पहला डॉग मेमोरियल स्थापित किया गया है। सहारनपुर से भारत का पहला मास्क एटीएम लॉन्च किया गया। और अभी हाल ही में नीति आयोग के द्वारा आकांक्षी जिलों की लिस्ट जारी की गई थी, जिसमें उत्तर प्रदेश का श्रावस्ती जिला ये है टॉप पर। फिल्म फेयर अवार्ड 2021 में बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड किसने जीता है? तो ये जीत लिया है तापसी पन्नू ने। तापसी पन्नू ने ये अवार्ड इनकी फिल्म थप्पड़ के लिए जीता है। तो यदि आपसे पूछा जाए कि थप्पड़ फिल्म के डायरेक्टर कौन है, तो ये है अनुभव सिन्हा। अब यदि हम बात करें फिल्म फेयर अवार्ड की, तो इसकी शुरुआत 1954 से की गई थी और ये 66 क्रम के फिल्म फेयर अवार्ड है। लास्ट ईयर का जो फिल्म फेयर अवार्ड रहा था, इसमें बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड जीता था आलिया भट्ट ने इनकी फिल्म गली बॉय के लिए। यदि हम बात करें कंगना रनौत की, तो हाल ही में इन्हें नेशनल फिल्म अवार्ड से नवाजा गया है। इन्हें चार बार नेशनल फिल्म अवार्ड मिला है। कंगना रनौत ने नेशनल फिल्म अवार्ड इस साल का जो है इनकी फिल्म मणिकर्णिका और पंगा के लिए जीता है। अगला क्वेश्चन है, फिल्म फेयर अवार्ड 2021 में बेस्ट एक्ट्रेस का सॉरी एक्टर का अवार्ड किसने जीता है? तो बेस्ट एक्टर का अवार्ड मरणोपरांत ये जीता है इरफान खान ने। इरफान खान ने अपनी लास्ट फिल्म इंग्लिश मीडियम के लिए ये अवार्ड जीता है। साथ ही इन्हें लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से भी नवाजा गया। तो 2021 के लिए बेस्ट एक्टर का अवार्ड इरफान खान ने जीता, जबकि लास्ट ईयर ये अवार्ड जीता था रणवीर सिंह ने इनकी फिल्म गली बॉय के लिए। अभी मैंने बताया है कि नेशनल फिल्म अवार्ड में बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड कंगना रनौत ने जीता है, जबकि बेस्ट एक्टर का अवार्ड मनोज बाजपेयी और धनुष ने जीता है। अगला क्वेश्चन है, एग्जाम वॉरियर का नया संस्करण किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो एग्जाम वॉरियर किताब ये तो नरेंद्र मोदी जी ने लिखी थी, ये सभी को पता है। इसी का नया एडिशन अभी हाल ही में लॉन्च कर दिया गया है, जबकि लास्ट ईयर इसी एग्जाम वॉरियर किताब का ब्रेल एडिशन ये केंद्रीय मंत्री थावरचंद गहलोत जी के द्वारा लॉन्च किया गया था। अगला क्वेश्चन है, सरस्वती सम्मान 2020 से किसे सम्मानित किया गया? तो हाल ही में तीसवां सरस्वती सम्मान इसके विजेता की घोषणा की गई है। तो ये सम्मानित किए जाएंगे डॉक्टर शरण कुमार लिम्बाले, जिनकी इमेज आप देख सकते हैं। तो जो शरण कुमार लिम्बाले हैं, इन्हें इनकी रचना सनातन के लिए इस प्रतिष्ठित अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा, जिसमें इन्हें पुरस्कार के रूप में पंद्रह लाख रुपए, प्रशस्ति पत्र और पट्टिका ये दिया जाएगा। और ये जो अवार्ड है के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा 1991 से दिया जा रहा है। और यदि आपसे पूछा जाए कि सरस्वती सम्मान के पहले विजेता कौन थे, तो ये थे हरिवंश राय बच्चन जी।
अब यदि हम अदर ऑप्शन को डिस्कस करें तो देखिए 2020 का सरस्वती सम्मान ये तो शरण कुमार लिम्बाले ने जीता है। 2019 का मतलब कि ये जो उनतीसवां सरस्वती सम्मान रहा था, इसके विजेता थे वासुदेव मोहे। इन्हें इनकी रचना चेक बुक के लिए सम्मानित किया गया था। ये एग्जाम में पूछा भी गया है। अभी हाल ही में शरद पगारे इन्हें व्यास सम्मान से सम्मानित किया गया है। इनकी रचना पाटलिपुत्र की साम्राज्ञी के लिए, जबकि पिछले साल का जो व्यास सम्मान है ये जीता था नासिरा शर्मा ने इनकी रचना कागज की नाव के लिए। कल जो मैंने आप लोगों से सवाल पूछा था इसका राइट आंसर था जस्टिस एन वी रमना। अब आप लोगों के लिए आज का सवाल है, हाल ही में अधिकतम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डों वाला राज्य कौन सा बनने जा रहा है? तो इसका जो भी आंसर है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो यदि पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much.